Good morning students, how are you बेटा? I hope आप स्वस्थ होंगे। आज बेटा हमारा जो है चैप्टर फाइव विधायिका। देखो बेटा, हमने जैसे पीछे आपको बताया था संस्थाएँ तीन तरह की होती है। कार्यपालिका जो कि हमने पिछली जो है अध्याय में पढ़ा था, जिसका काम होता है बेटा कानून को लागू करना, जबकि विधायिका का काम क्या होता है बेटा? कानून का निर्माण करना, कानून का निर्माण करना। तो बेटा विधायिका क्या है? संघ की विधायिका को हम क्या कहते हैं बेटा? संसद। संसद। यदि आपसे ये पूछा जाए कानून बनाने की संस्था, कानून बनाने की संस्था, संस्था किसे कहेंगे बेटा? संसद को। कानून बनाने की संस्था किसे कहेंगे? संसद को। तो संघ विधायिका जो कि हम उसे संसद कहते हैं, यह राष्ट्रपति के दो सदन, राष्ट्रपति और दो सदन। अब देखो बेटा, यदि आपसे पूछा जाता है संसद के सदन कितने, संसद के सदन कितने, तो आप क्या बताएँगे? दो, लोकसभा और राज्यसभा, राज्यसभा। लेकिन बेटा यदि संसद के अंग, अंग के तौर पर पूछा जाए, अंग के तौर पर पूछे तो आप क्या बताएँगे? क्या? तीन। और तीन कौन? लोकसभा, राज्यसभा और तीसरा कौन बेटा? राष्ट्रपति। तीसरा कौन बेटा? राष्ट्रपति, जो कि अंग के तौर पर भूमिका निभाता है। क्लियर? इसी के साथ हम देखते हैं बेटा जनता का सदन जो कि लोकसभा कहलाता है, राज्यों की विधायिका को विधानमंडल या विधानसभा कहते हैं। विधायिका का चुनाव जनता द्वारा होता है, इसलिए यह जनता के प्रतिनिधि बनकर कानून का निर्माण करता है। इसका काफ़ी पक्ष विपक्ष हो, मतलब इसमें जो है काफ़ी पक्ष विपक्ष किया जाता है, प्रदर्शन किया जाता है, सर्वसहमति ली जाती है, आदि बातों पर ध्यान रखा जाता है।
लोकतंत्र शासन में विधायिका का महत्व बहुत अधिक होता है। भारत में संसदीय शासन प्रणाली को अपनाया गया है, जो कि ब्रिटिश प्रणाली पर आधारित है। संसदीय शासन प्रणाली जो कि मैंने पहले बताया था, जिस शासन प्रणाली के अंतर्गत दो या दो से अधिक स्तर की सरकार पाई जाती है, उसे संसदीय शासन प्रणाली, संघवाद या संघीय व्यवस्था कहा जाता है। तो ये किससे? ब्रिटेन ब्रिटिश जो है प्रणाली से ली गई है या उस पर आधारित है। अगली बात आती है बेटा, सरकार के जो अंग हैं, सरकार के तीन अंग होते हैं, विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका। या हम कह सकते हैं संस्थाएँ तीन प्रकार की होती है, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। विधायिका का काम क्या होता है? कानून बनाना होता है। क्या होता है बेटा? कानून बनाना होता है, बनाना होता है। जबकि कार्यपालिका का काम क्या होता है बेटा? लागू करना होता है, कानून को लागू करना होता है बेटा, ठीक है। जबकि न्यायपालिका का काम क्या होता है? कानून की सुरक्षा करना होता है, कानून की सुरक्षा करना होता है, ठीक है बेटा। तो इस प्रकार सरकार के ये या संस्थाओं के तीन अंग हुए। संविधान के अनुच्छेद छिहत्तर के अनुसार जो है भारतीय संसद में दो सदनों के साथ साथ राष्ट्रपति को भी सम्मिलित किया जाता है। अगर हम बात करें बेटा संसद 79, आर्टिकल 79, जबकि हम देखते हैं विधायिका के जो है दो प्रकार होते हैं, एक केंद्र में संसद और दूसरा राज्य में विधानमंडल। अब देखो यहाँ पर केंद्र में संसद बताया बेटा, संसद के ऊपर अगर हम बात करें तो ध्यान से सुनना, आपसे यहाँ पर एक क्वेश्चन भी बनता है। लोकसभा, लोकसभा और राज्यसभा में अंतर बताओ। तो अगर अंतर की बात करें, सबसे पहले हम देखते हैं लोकसभा में अधिकतम सदस्य संख्या। लोकसभा में अधिकतम सदस्य संख्या कितनी होती है बेटा? 550। राज्यसभा में अधिकतम सदस्य संख्या कितनी होती है? 250। लोकसभा में वर्तमान सदस्य संख्या कितनी होती है? 545 वर्तमान सदस्य संख्या। जबकि राज्यसभा में वर्तमान सदस्य संख्या कितनी?
दो सौ पैंतालीस। लोकसभा में निर्वाचित निर्वाचित क्या होता है? लोगों के द्वारा चयनित। तो लोकसभा में निर्वाचित सदस्य संख्या कितनी? पाँच सौ तैंतालीस। जबकि राज्यसभा में निर्वाचित सदस्य संख्या कितनी? दो सौ तैंतीस। ठीक है, लोकसभा में निर्वाचित सदस्य संख्या पाँच सौ तैंतालीस, राज्यसभा में निर्वाचित सदस्य संख्या दो सौ तैंतीस। लोकसभा में राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत सदस्य संख्या कितनी? दो। राज्यसभा में राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत सदस्य संख्या बारह। लोकसभा का कार्यकाल कितना होता है? पाँच वर्ष बेटा, जबकि राज्यसभा का कार्यकाल कितना होता है? छः वर्ष। और एक लोकसभा क्या कौन सा सदन है बेटा? निचला सदन है, जबकि राज्यसभा कौन सा सदन है? उच्च सदन है। क्लियर हो गया? क्वेश्चन बन गया, लोकसभा और राज्यसभा में अंतर बताओ। ये नोट कर लो, अपनी जो है नोटबुक में डाउनलोड कर लो इनको। आगे चलते हैं। नेक्स्ट, इसमें बताया भारतीय संसद के दो भाग, जैसे लोकसभा, भारतीय संसद के अस्थायी सदन को लोकसभा कहा जाता है। अब यहाँ पर एक बात आई, स्थायी सदन। आपसे पूछ ले जाए किस सदन को हम स्थायी सदन कहेंगे? बेटा स्थायी सदन है राज्यसभा। और उस स्थायी सदन क्यों है वो मैं आपको बता दूँ, क्योंकि इसके जो राज्यसभा के हर एक तिहाई सदस्य दो वर्ष के पश्चात अवकाश ले लेते हैं, बदलते रहते हैं। तो इस प्रकार जो राज्यसभा एक क्या हो जाता है बेटा, राज्यसभा एक स्थायी सदन है। आपसे आगे फ्यूचर में पूछा जा सकता है इंटरेस्ट एग्जाम में कि राज्यसभा मतलब किस सदन को स्थायी सदन कहा जाता है, तो आप बताइए राज्यसभा को। तो इस प्रकार के क्वेश्चन आगे परीक्षाओं में पूछे जा सकते हैं बेटा। आगे नेक्स्ट लेते हैं, लोकसभा एक अस्थायी सदन है और जिसका कार्यकाल पाँच वर्ष होता है। और इसके जो है जो हम देखते हैं निर्वाचित सदस्य होते हैं वो पाँच सौ तैंतालीस है बेटा। कितने हैं? पाँच सौ तैंतालीस जो लोगों द्वारा चयनित होते हैं, जबकि राष्ट्रपति द्वारा कितने? दो। नेक्स्ट, राज्यसभा भारतीय संसद के अन्य सदन जो कि स्थायी सदन होता है राज्यसभा कहते हैं। इसके सदस्यों का कार्यकाल छः वर्ष होता है। संसद के दो सदनों की आवश्यकता विधि विविधता जैसे कि पूर्ण देश प्राय द्विसदनात्मक राष्ट्रीय विधायक चाहते हैं ताकि समाज के सभी वर्गों को उचित प्रतिनिधित्व दिया जा सके। तो इसका एक अन्य लाभ यह है कि एक सदन द्वारा लिए गए प्रत्येक निर्णय पर दूसरे सदन पुनर्विचार हो जाता है। तो बेटा इसलिए हम दो सदनों की आवश्यकता होती है। जैसे हम देखते कोई भी विधेयक लोकसभा में पारित होता है तो उस पर पक्ष विपक्ष होता है, दो तिहाई सदस्य सहमत हो जाते हैं, तब वो राज्यसभा के पास जाता है ताकि उस जो है कानून पर काफ़ी जो है विचार किया जा सके, दोबारा से विचार किया जा सके। तो राज्यसभा में इसी प्रकार से पक्ष विपक्ष किया जाता है, उसके भी दो तिहाई सदस्य सहमत हो जाते हैं, तब वो किसके पास जाता है, राष्ट्रपति के पास जाता है। राष्ट्रपति अपने नाम की मोहर लगाता है, तब वो कानून एक्ट पारित होता है। तो इसलिए भी हमें, हम देखते हैं पुनः विचार के लिए भी दोनों सदनों की आवश्यकता होती है। प्रत्येक विधेयक और नीति पर दो बार विचार होता है, एक सदन कोई भी निर्णय जल्दबाजी में थोप नहीं पाता। तो इस प्रकार से हम देखते हैं संसद के दोनों सदनों की आवश्यकता हमें होती है। अगली बात आती है बेटा संसद के प्रमुख कार्य के ऊपर। संसद के प्रमुख कार्य क्या क्या हैं, संसद क्या काम करती है? जैसे कि पहला कानून बनाना, कार्यपालिका पर नियंत्रण रखना, वित्तीय कार्य बजट पारित करना, संविधान संशोधन करना, निर्वाचन संबंधी कार्य करना, न्यायिक कार्य करना, प्रतिनिधित्व स्थापित करना, बहस मतलब पक्ष विपक्ष करना, विदेश नीति पर नियंत्रण करना और विचारशील कार्य करना। ये सभी क्या है, संसद के महत्वपूर्ण कार्य है बेटा। अगली बात आती है द्विसदनात्मक विधायिका वाले प्रांत। देखो बेटा हम देखते हैं विधानमंडल, विधानमंडल के भी दो सदन है बेटा, एक होता है विधानसभा और एक होते है बेटा विधान परिषद। हम देखते हैं कई जो राज्य हैं उसमें एक सदन मतलब एक सदन विधानसभा ही होते हैं, तो कईयों में हम देखते हैं विधान परिषद और विधानसभा दोनों मतलब द्विसदनात्मक विधायिका देखने को मिलती है। तो यहाँ पर जैसे कि देखते हैं बिहार है, जम्मू कश्मीर है, उत्तर प्रदेश है, महाराष्ट्र है, कर्नाटक है, इनमें क्या है द्विसदनात्मक विधायिका वाले जो प्रांत या क्षेत्र या राज्य हैं।
अगली बात करते हैं हम राज्यसभा के ऊपर। देखो बेटा, राज्यसभा की हम यहाँ पर कंप्लीट लेंगे कि भी राज्यसभा की रचना बताओ, राज्यसभा की योग्यता बताओ, राज्यसभा की शक्ति व कार्य बताओ। तो भारतीय संसद का जो ऊपरी सदन होता है वो राज्यसभा होता है। इसके अधिकतम 250 सदस्य होते हैं, जिनमें 12 राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत और 238 राज्यों द्वारा अप्रत्यक्ष चुनाव द्वारा निर्वाचित होते हैं। इनका निर्वाचन छः वर्ष के लिए किया जाता है। राज्यसभा एक स्थायी सदन है। प्रत्येक दो वर्ष बाद इसमें से एक तिहाई सदस्यों का चुनाव होता है और मनोनीत सदस्य साहित्य, विज्ञान, कला और समाज सेवी, खेल आदि क्षेत्रों से लिए जाते हैं। मतलब कितने हम देखते हैं राज्यसभा में से बारह सदस्य चयनित होते हैं। तो ये क्या बता दिया हमने, राज्यसभा की रचना। नोट कर लेंगे बेटा, ठीक है बेटा। अब राज्यसभा की सदस्यों की योग्यता, वह भारत का नागरिक हो, उसकी आयु तीस वर्ष आयु हो, इनका निर्वाचन एकल संकरण अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के द्वारा होता है बेटा, जिस प्रकार राष्ट्रपति का चुनाव होता है, क्या अप्रत्यक्ष तौर पर एकल संक्रमण प्रणाली के द्वारा। उन्नीस सौ इक्यावन में जनप्रतिनिधि कानून के अनुसार राज्यसभा या लोकसभा के उम्मीदवार का नाम किसी किसी न किसी संसदीय निर्वाचित क्षेत्र में पंजीकृत होना आवश्यक है। अब इसकी अगर हम शक्तियों के ऊपर बात करें तो बेटा जैसे कि वित्त विधेयक पर राज्यसभा चौदह दिन तक विचार कर सकता है, मतलब उसको देरी से भेज सकता है या रोक सकता है। संविधान संशोधन संबंधी उसको शक्तियाँ प्राप्त हैं। प्रशासनिक शक्तियाँ मंत्रियों से उनके विभागों संबंध में प्रश्न राज्यसभा से में जो पूछे जा सकते हैं। और अन्य अगर शक्तियों की बात करें जैसे चुनाव के दौरान, सह सहवियोग के दौरान आपात स्थिति की घोषणा, न्यायाधीशों को जो उसके पद से हटाया जाना इत्यादि पर दोनों सदनों की अनुमति होना जरूरी होता है। तो ये सभी क्या बताए, राज्यसभा की राज्यसभा की राज्यसभा की शक्तियाँ बेटा। अब हम बात करेंगे नेक्स्ट लोकसभा के ऊपर। क्वेश्चन नेक्स्ट ये बन जाएगा, लोकसभा की रचना, योग्यता व शक्ति व कार्य बताओ बेटा। तो लोकसभा भारतीय संसद का निम्न सदन है, इसमें अधिकतम 500, यहाँ पर 50 दिया, वैसे पाँच सौ बावन सदस्य हो सकते हैं। वर्तमान में लोकसभा में 500 जो है 45 जैसे वर्तमान सदस्य संख्या नोट करेंगे, जबकि निर्वाचित आप नोट करेंगे क्या, निर्वाचित पाँच सौ तैंतालीस। राइट बेटा, ऐसे नोट करेंगे आप। सदस्य हैं, दो सदस्य एंग्लो इंडियन को राष्ट्रपति मनोनीत करता है। लोकसभा के सदस्यों का चुनाव जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से किया जाता है। इसका कार्यकाल कितना होता है? पाँच वर्ष होता है बेटा, परंतु उसे समय से पहले भी भंग किया जा सकता है। भारत में संसदीय शासन प्रणाली होने के कारण लोकसभा अधिक शक्तिशाली है, क्योंकि इसके सदस्यों का निर्वाचन प्रत्यक्ष रूप से होता है। इसे कार्यपालिका को हटाने को शक्ति भी प्राप्त होती है। अब हम ये तो थी रचना, अब इसकी योग्यता के ऊपर बात कर लें। भारत का नागरिक हो, आयु 25 वर्ष, पागल व दिवालिया न हो, किसी लाभकारी पद पर आसीन न हो, ये क्या है? योग्यता। अगली बात हम करते हैं लोकसभा को विशेष शक्तियाँ संघ सूची और समवर्ती सूची के विषयों पर कानून बनाती है, धन विधेयकों और सामान्य विधेयकों को प्रस्तुत और पारित करती है। धन विधेयक हमेशा कहाँ? लोकसभा में ही पारित किया जाता है। तो ये इसके धन विधेयक से संबंधित शक्तियाँ हैं। यहाँ तक संघ और समवर्ती सूची पर भी कानून बनाने का अधिकार किसको है? लोकसभा को है। कर प्रस्ताव, बजट और वार्षिक वित्तीय वक्ताओं की जो स्वीकृति लोकसभा ही देता है। प्रश्न पूछकर, पूरक प्रश्न पूछकर, प्रस्ताव लाकर और अविश्वास प्रस्ताव के माध्यम से भी कार्यपालिका को नियंत्रित कौन करती है? लोकसभा ही करती है। लोकसभा सभा संविधान में संशोधन का कार्य में भूमिका निभाती है। आपातकाल की घोषणा को स्वीकृति देती है कौन? लोकसभा। यहाँ तक कि राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति का चुनाव करती है और उन्हें और सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटा भी सकती कौन? लोकसभा। तो ये इसी प्रकार से समिति और आयोग का गठन करती है और उनके प्रतिवेदन प्रतिवेदन पर विचार करती है। इसके साथ हम देखते हैं धन विधेयक केवल लोकसभा में प्रस्तुत किए जाते हैं। लोकसभा के पास राज्यसभा से अधिक शक्तियाँ हैं। राज्य राज्यसभा को जनता नहीं बल्कि जो है विधायक चुनते हैं। इसके साथ साथ हम देखते हैं संविधान द्वारा अपनाई गई लोकतंत्र व्यवस्था में जनता के पास अंतिम शक्ति होती है। यही कारण है कि संविधान में निर्वाचित प्रतिनिधि लोकसभा के पास ही सरकार को हटाने और वित्त पर नियंत्रण रखने की शक्ति दी गई है। तो ये सभी क्या है? लोकसभा की शक्ति व कार्य। क्लियर हुआ बेटा? अब हम विधेयक के बारे में बता दें। विधेयक बेटा दो तरह के होता है। एक होता है वित्त विधेयक और एक होता है साधारण विधेयक।
वित्त विधेयक केवल कहाँ पारित होता है बेटा? लोकसभा में। जबकि साधारण विधेयक किसी भी सदन में पारित हो सकता है, मतलब दोनों सदनों में पारित, दोनों सदनों में पारित किया जा सकता है। विधेयक प्रस्तावित ज कानून के प्रारूप को विधेयक कहते हैं बेटा। जैसे विधेयक के ऊपर एक तालिका बनाई हमने, विधेयक प्रस्तावित कानून का प्रारूप अनुच्छेद 107 से 112 कानून निर्माण है। विधेयक दो प्रकार का होता है, एक सरकारी विधेयक और एक गैर सरकारी विधेयक। जो मंत्री द्वारा पेश किया जाता है वो सरकारी विधेयक होता है, और गैर सरकारी संसद का अन्य कोई भी सदस्य पेश करता है उसको गैर सरकारी विधेयक कहते हैं। जो मंत्री द्वारा पेश किया जाता है उसमें जैसे धन विधेयक होता है, साधारण विधेयक होता है और संविधान में संशोधन विधेयक होता है। जबकि हम देखते हैं गैर सरकारी विधेयक होता है वो साधारण विधेयक भी होता है और संविधान संशोधन विधेयक भी होता है। तो ये तालिका आप अपनी फेयर नोटबुक में बनाएँगे भी, इस प्रकार का डायग्राम एक बार डाउनलोड कर लें आप अपनी इसको। इसके बाद में प्रक्रिया, हम विधेयक के ऊपर अगर प्रक्रिया की बात करें तो बेटा इस प्रकार से प्रक्रिया चलती है। विधेयक पर काफ़ी जो पक्ष विपक्ष होता है, काफ़ी प्रक्रिया होने के पश्चात ही कानून बनता है। जैसे प्रथम वाचन, द्वितीय वाचन समिति स्तर पर समिति की रिपोर्ट पर चर्चा की जाती है, तृतीय वाचन किया जाता है, फिर दूसरे सदन में प्रक्रिया होती है, फिर राष्ट्रपति उसको स्वीकृति करता है, तब वो विधेयक या कानून पारित किया जाता है। तो ये क्या है? प्रक्रिया। नेक्स्ट, संसदीय नियंत्रण के साधन के ऊपर बात करें, काफ़ी पक्ष विपक्ष करने पर पक्ष विपक्ष किया जाता है, प्रश्न काल किया जाता है, शून्यकाल और शतगणन प्रस्ताव, ये क्या है? संसदीय नियंत्रण के साधन है। कानून की स्वीकृति या अस्वीकृति की जा सकती है, वित्तीय नियंत्रण किया जा सकता है, अविश्वास प्रस्ताव भी पारित किया जाता है। तो ये क्या है? संसद पर नियंत्रण करने के कुछ उपाय या समाधान है, साधन है। अगली बात आती है संसदीय समितियों के ऊपर। विभिन्न विधायक व दैनिक कार्यों के लिए समितियों का गठन व संसदीय कामकाज का एक जरूरी पहलू है। ये विभिन्न मामलों पर विचार विमर्श करती है और प्रशासनिक कार्यों पर निगरानी रखती है। वित्तीय समितियाँ जैसे कि पहला लोक सेखा लेखा सॉरी लोक लेखा समिति, भारत सरकार के विभिन्न विभागों का खर्च नियमानुसार हुआ है या नहीं, ये इस समिति के अंतर्गत होता है। प्राकलन समिति खर्च में किफ़ायत किस तरह की की जा सकती है, ये इस समिति का काम है। जबकि लोक उपक्रम समिति जो होती है वो सरकारी उद्योगों की रिपोर्ट की जाँच करती है कि उद्योगों का व्यवसाय कुशलतापूर्वक चलाया जा रहा है या नहीं। तो ये वित्त से संबंधित समितियाँ ये मतलब नियंत्रण रखती है, ये ध्यान रखती है। अब अगली बात आती है विभागीय स्थायी जो समिति है वो नियमन समिति, विशेषाधिकार समिति, कार्य मंत्रणा समिति और आश्वासन समिति, जो कि विभागीय स्थायी समितियाँ होती हैं। एक तदर्थ समितियाँ विशिष्ट विषयों की जांच पड़ताल करने पर तथा रिपोर्ट देने के लिए समय समय पर गठन किया जा सकता है। बोफोर्स समझौते से संबंधित जो संयुक्त समिति, समितियों द्वारा दिए गए सुझावों को संसद शायद ही नामंजूर करती है। इसके बाद में हम देखते हैं बेटा संसद स्वयं को किस प्रकार नियंत्रित करती है अपने आप को। संसद का सार्थक व अनुशासित होना जरूरी है। सदन का अध्यक्ष विधायिका की कार्रवाई के मामलों में सर्वोच्च अधिकारी होता है। दल बदल विरोधी कानून जो कि उन्नीस सौ पिचासी में लागू किया गया, बावनवें संवैधानिक संशोधन के तहत इक्यानवे संवैधानिक संशोधन द्वारा संशोधित किया गया। यदि कोई सदस्य अपने दल के नेतृत्व के आदेश के बावजूद सदन में उपस्थित न हो या दल के निर्देश को विपरीत सदन में मतदान करे तो या स्वेच्छा अनुरूप जो दल की सदस्यता में त्यागपत्र दे दे तो उसे दल बदल कहा जाता है। तो अध्यक्ष उसे सदन की सदस्यता का अयोग्य ठहराया जा सकता है। मतलब उसके जो है हम देखते कोई अगर अपना इस प्रकार से दल बदलता है तो उसे अपनी सीट गंवानी होती है। भारतीय संघात्मक सरकार में जैसे कि पहले उनतीस राज्य थे, अब कितने अट्ठाईस राज्य हैं और केंद्र शासित प्रदेश सात इकाइयों को मिलाकर जब भारत में संघीय शासन की स्थापना करती है तो दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र का दर्जा दिया गया है। तो इसमें केंद्र शासित प्रदेश पहले जैसे कि नौ थे, मतलब पहले सबसे पहले सात थे, अब नौ। इसके साथ साथ भारत को जो है प्रत्येक जो राज्य में विधानमंडल की व्यवस्था एक समान नहीं है। कुछ राज्यों में एक सदनीय तथा कुछ राज्यों में द्विसदनीय व्यवस्था है। जैसे कि हम देखते हैं फॉर एग्जांपल हरियाणा में एक सदनीय व्यवस्था है, जबकि महाराष्ट्र में हम देखते हैं द्विसदनीय व्यवस्था है। राज्यों के कानून निर्माण का कार्य विधानमंडलों को दिया जाता है। निम्न सदन को हम कहते हैं विधानसभा और उच्च सदन को क्या कहते हैं विधान परिषद। जैसे मैंने आपको बताया भी था, विधानमंडल के दो सदन, एक विधानसभा और दूसरे विधान परिषद। ठीक है बेटा, विधानसभा है जो कि निम्न सदन है और विधान परिषद उच्च सदन है। पावरफुल कौन सा है? विधानसभा। द्विसदनीय राज्य जैसे कि हमने आपको पहले भी बताया था, जैसे जम्मू कश्मीर, उत्तर प्रदेश, तेलंगाना, बिहार, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, ये सात राज्य, बाकी सभी राज्य एक सदनीय हैं। विधानसभा की शक्तियाँ अगर बात करें तो विधायी कार्यकारी शक्तियाँ होती है, वित्तीय शक्तियाँ प्राप्त होती है, कार्यपालिका शक्तियाँ है, चुनाव संबंधी शक्तियाँ हैं, संविधान में संशोधन संबंधी शक्तियाँ हैं। विधान परिषद की शक्तियाँ जैसे कि हम देखते हैं बेटा, विधायी शक्तियाँ, वित्तीय शक्तियाँ, कार्यपालिका शक्तियाँ, लेकिन बेटा इन दोनों सदनों में से अधिक पावरफुल कौन सा है? विधानसभा है। ठीक है, मान लो दोनों सदनों में से आपस में मतभेद उत्पन्न हो जाता है तो किसको प्राथमिकता दी जाती है? विधानसभा को ही प्राथमिकता दी जाती है। तो बेटा इस वीडियो के माध्यम से जो आपको टॉपिक समझाए, I hope आपके समझ में आ गए होंगे। जो भी जो भी इस टॉपिक से संबंधित जो क्वेश्चन बनते हैं वो सभी क्वेश्चन अपने फेयर नोट नोटबुक में राइट करना है बेटा, लर्न करना है। Okay, nice talking to you बेटा, thank you.